हेलो दोस्तो मेरा नाम है मुस्ताक और आप देख रहे हैं मुस्ताक नरसरी यूट्यूब चैनल आज हम आपको बताने वाले हैं जेड प्लांट की बॉनसाई आपने देखी होंगी बहुत से तरीके की आती हैं और एक चैके खुप्सूरत बॉनसाई बन जाती है इसकी तो आज हम प्लांट आपको बताएंगे कैसा लेना चाहिए अगर बॉनसाई आपको बनाना है ठीक है देखिए यह हमारे पात काफी सारे प्लांट्स रखे हुए हैं जेड प्लांट की तो इसमें से देखिए एक तो यह है किसी भी नरसरी आप अगर जाएं लेने के लिए तो इस टाइट से खरीदें जिसकी मोटी इस्टिक हो नीचे से और इस तरीके से जड़े निकल रही हो है ना तो एक यह ले लेते हैं और देखते हैं एक अदर यह तो हलका है आपका यह भी थोड़ा ठीक लग रहा है और चलिए यह मिल गई यह ले लेते हैं काफी अच्छी है तो दो मिल लेते हैं हम इन दोनों को लगा करके बताते हैं आपको और सोहल कैसा हो ना चाहिए वो भी बताते है लाश्ट तक वीडियो में बने रहिए आदो दोस्तों हम आपको बताते हैं सबसे पहले पौट कैसा होना चाहिए। यह देख़िए। यह पौट इसकी उचाए 강ी है हूआ है। इस तरीके से भॉनसाई ट्रेश ले लेनी है किसी भी नर्सरी में आपको मिल जाएगी। और इस तरीके के से छेद भुषूभू को यह वाली मिट्टी है जो लोग कहते हैं इसको निकाल देना चाहिए फौदे से और अपनी मिट्टी में लगाना चाहिए तो हमने यह वाली मिट्टी भी ली है ठीक है और यह ले ली हमने वर्मी कमपोश्ट और इसमें थोड़ी सी कोकोपीड भी हम ले लेंगे यह देखिए तो यह हमने चारो आइटम बराबर बराबर ले लिए है ठीक है तो इनको चारो को एक ही में मिक्स कर लेंगे काफी बढ़िया स्वाइल तैयार हो गया है देखिए एक लंबर का स्वाइल देख रहे हैं आप इसी तरीके से आपको स्वाइल बना लेना है महंगी से महंगी बॉनसाई आपकी तैयार हो जाएगी घर में ही लेकिन प्लांट जो भी आप नर्सरी से लाएंगे जैसे अभी हमने आपको बताया इसी तरीके से छार्ट करके लेके आना है मोटी इस्टिक का ठीक है चलिए स्वयल तैयार हो चुका है अब हम दोनों प्लांट्स लगाएं छोटी छोटी गित्नियां भी ले सकते हैं आप इस पे बड़ी थोड़ी सी भी रख सकते हैं हमने छोटी छोटी ले लिए हैं इस तरीके से रखते हैं इस बॉनसाई जेड प्लांट की किसी भी मौसम में खराब नहीं होती है और हमेशा याद रखना है आपको जेड प्लांट गंबले में लगा हो या आप बॉनसाई बना रहे हैं ऐसी जगे रखना है आपको जहांपे दो से तीन घंटे की धूप आती हो बहुत लोग कहते हैं ना बॉनसाई इंडोर में रखी जाती है इंडोर में नहीं रखना है आपको इंडोर में खराब हो जाएगी दो से तीन घंटे की धूप मिलना बहुत जरूरी है तभी अच्छी ग्रोध होगी और आपका पौदा हेल्दी बना रहेगा ठीक है? इस तरीके से पहले आपको आधा-धा पॉट भर लेना है स्वाइल से चलिए अब हम प्लांट की पोली बैड हटा देते हैं ये देखिए इस तरीके देख रहे हैं? रूट कितनी अच्छी हो रही है इसकी अब इसकी थोड़ी सी मिट्टी हम कम कर देते हैं ये देखिए इस तरीके से मिट्टी हटा देनी है पूरी नहीं अटानी है थोड़ी सी हटाएंगे कितनी हल्दी हो रही है इसकी रूट्स अब यह देखिए तीन रूट्स हैं बड़ी बड़ी है तो इनको क्या करना है आपको इस तरीके से फैला देना है यह यह देखिए अब रख देना है इसी तरीके से अगर सेट करेंगे एक बार में आपका प्लांट सेट हो जाएगा वो इसा भी प्लांट अगर आप नया लगाते हैं अपने पॉट में तो उसमें लगाने के बाद आपको पानी जरूर देना है तो आप दूसरा प्लांट ले लेते हैं वीडियो में लाश्ट तक बने रहिएगा आपको अभी और भी कुछ हम बताने वाले हैं देख रहे हैं कैसी मिट्टी है यह पूना की मिट्टी है लान देख रहे हैं इस तरीके से जड़े फैला देनी है अब तोड़ा खूपसूरती के लिए इसमें श्टॉन डाल देते हैं कलतुन इस तरीके सा अगर आप लगा हुआ किसी भी नर्सरी से लाएंगे तो आपको कमते तम धाई सो तीन सो रुपे का मिलेगा है है ना यह हमने सफ्टे में तयार कर लिया है तरीब गेड़ सो रुपे की लागत है समझ लीजिए ठीक है हो गया अच्छा इस्टॉन से एक फाइदा भी यह है कि अगर आप पाई पगरा से भी अगर पानी देंगे तो इसमें इसकी जड़े नहीं खुलेंगे क्योंकि यह जो इस्टॉन डाले है हमने इस्टॉन से जड़े नहीं खुलेंगी अच्छा एक चीज और हम आपको बता देते हैं इसमें जैसे किसी चीज का मिक्शर वगएरा या कोई सी खाद वगएरा आपको जब डालनी हो तो इस टॉन हटा करके तब आप इसमें डाल सकते हैं उसको और ज्यादा इसमें आपको खाद डालने की ज़रूरत नहीं है जैसे कि बॉन मिल है, जिफसम पाउडर है, फुटास वगएरा है थोड़ी-थोड़ी डालनी है, कोई ज्यादा इसमें जगे भी नहीं है इतनी और इतना ज्यादा मांगेगा भी नहीं ठीक है और इसमें ज़्यादा कोई आपको care करने की ज़रूरत नहीं है ये जो ये निकल रही है इसमें ब्रांच ये ज़्यादा लंबी हो जाती है तो आपको cutting करते रहना है ठीक है ये थी छोटी सी जानकारी जो हमें आपको देनी थी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए और हमारे चैनल पे आप नए है तो चैनल को subscribe कर लीजिए इसी तरीके की नए नई जानकारी और नए ने प्लांच के बारे में हम आपको बताते रहेंगे ठीक है दोस्तों मिलते ह आगले वीडियो में